नमस्कार मैं हूँ जोतिष डॉक्टर रवी गुपता और ब्रह्ण जोतिष ग्यान मेरे चैनल पर आपका स्वागत करता हूँ बिरिश लगन बिरिश रासी वाले 30 मार्च को बिरिशपती का रासी परिवर्तन हो रहा है क्या इसका प्रभाव पड़ेगा इसके वारे में एक विशेस महाय परिशोट बनाकर के मैं आपके सामने परस्तुत हो गया हूँ बिरिश लगन, बिरिश रासी वाले पहले मैं बिरुषपती की बात करता हूँ आपके जनम पत्रिका में बिरस्पती जो है मिर्त्यु घर का मालिक होता है और आय का मालिक होता है और बरतमाल समय में जो है नीच का भाग्यस्थान में गोचर में इस्तित हुआ है अब देखिए बिरहस्पती क्या होता है बिरहस्पती जो होता है यह बहुत ही सुद्ग्रा होता है जनम पत्रिका में यह जो होता है मिर्त्यू के और भाग्य के कारक होते है यानि आप भाग्य और मिर्टी दोनों इनसान से बहुत बड़ा सब्जेक्ट जुड़ा होता है, इसके कारक होता है इनसान कितना पुन्ने करेगा, अब पुन्ने करने के बाद जो है, वह नरक में जाए के स्वर्ग में जाएगा, यह बिनिश्पति ही तय करते हैं बरतमान समय में बिर्श्पति अति-चारी होकरके मकरनासी में 30 मार्च को परवेश करेंगे 14 मैंसे यह वकरी हो जाएंगे पुना जो है 30 जून को यह पुना जो है वापस लोट जाएंगे धनुर्णासी में अब मैं आपको यह बताना चाहता हूँ आतीचारी का अर्थ होता है किसी ग्रह का तिबरगती से परिवर्टिप करना यानि कही जाकर के पुना लोट जाना होता क्या है कि राहू, बूद, ब्राषपती, शनी इन सबी ग्रहों का परवाRicha के उपर सबसे ज़्यादा पड़ता है क्योंकि ये इन सभी ग्रहों का जो दसाएं होती हैं वो लंबी होती हैं तो जब ग्रहों की दसाएं लंबी होती हैं तो मनुस इसके कारण जो है थोड़ी से आयस्थिरता की ओर आता है और बिरहस्पती जो है यह बहुत ही पावरपुल ग्रह होता है दर्सको आप समझ पाएं आइस्थिरताएं होनी जो हुती वो सुभ नहीं होती है इनसान कभी गती सील होता है कभी इनसान कभी आइस्थिर होता है इनसान का मन कभी चंचल होता है कभी सांथ हो जाता है इनसान के जीवन में विरश्पती सूगर थायरॉइड और साथ में बुद्धी और ग्यान के साथ साथ में धन और पवितर स्थान के भी कारक होते हैं यानि बहुत ही महत्पुन कारक ग्रा होता है और साथ में बिरस्पती जो होता है इमन्दारी के साथ मितरता के भी कारक होते हैं साथ में यह मंगल और सनी के साथ बिराजमान हो रहा है यानि एक नियाधिस के साथ और एक अहंकारी ग्रह मंगल के साथ बिराजमान हो रहा है जब परन्तु यह मंगल जो है इनके मित्र है अब मैं बताना चैता हूँ कि बिर्षपती क्योंकि आईू के भी कारक होते हैं और आप अपनी जीवन में कितना धन कमाएंगे जीवन में करिजदार बनेंगे की नहीं आपका स्वास्त कैसा रहेगा यह सारा बिर्षपती ही निर नहीं करता है चो चलिए लगन ब्रिश रासी वाले वरतमान समय में 30 मार्च से 30 जून के मद्धे में आपके जीवन में ब्रिशपती का रेट्रोगेट होना क्या प्रुभाव डालेगा सबसे पहला मैं बताना चाता हूँ कि ब्रिशपती भाग्यास्थान में नीच कर्ष्थित रहेगा भाग्यास्थान में सनी और मंगल के साथ नीच कर्ष्थित है बरीज़फमें विरヤस्ता में विर्शपती का बैठना, विर्षपती जहाँ भी बैठता उसको सुभफल देता है, लेकिन जहाँ देखता उसको सुभफल देता है यह एक benefit अमनिकल बिलकुल आपके support में है, भागयास्ता में विर्ष्पति का बैठना मंगल के साथ थोड़ा पद्धों नती में बाधायें उत्पन होंगी, सरकारी पद्ध में आपको थोड़ी इसे आई स्थिर्दायें उत्पन होंगी, पिता के स्वास थोड़े से डिश्टर्बेंस होंगे, घरेलू कुछ प्रपटिया रहेंगी तो उसमें थोड़ी विवाद के संभावनाई रहें लेकिन थोड़े से संघर्ज करने पड़ेंगे, पांचवेद रिश्टी से लगन को देख रहा है, यानि जीवन में कुछ गलतियां आपनी किया है, तो इस निच्च के बिरस्पती में आप सभी को बैट करके जो है, उसका निरिच्छन करेंगे, उसका जो है मन में ही अपन धन की प्राप्ति होगी, रिस्तदारों से आपको सम्मान की प्राप्ति होगी, साथ में ये नौमिद रिश्टी से संतान होस को देख रहा है, संतान जिनके हैं, उनके स्वास संतान के थोड़े खराब रहेंगे, परन्तु जिनके संतान नहीं है, उनको संतान कंसीब होने का योग भी बनेगा, साथ में है यह सिख्छा और ग्यान का स्थान होता है यानि सिख्छा और ग्यान को में आप विशेश इस महेंने विशेश बढ़ोतरी करेंगे परन्तु भाग्यों नती में थोड़ा सा बाधाउत बन होगा, साथ में क्योंकि विरिश्पती परन्तु आएंगे या पूरा वेक्रेट रोगेट भिरिश्पती आपके जीवन भिरिश्पती लगनवाले आपके गलतियों को याद कराएगा जीवन को रिपेर करेगा और लाइत में आपको आगे बढ़ाएगा हाँ, पूजय पार्ट में आपको थोड़े कममल लगेंगे धार में क्यात्राएं या फिर अनियत्राओं में थोड़ी सी बाधाएं नीचित तोर पे उत्पन होंगी और साथ में जो है, लेकिन एक इसके साथ बेनिफिट ये है कि उच्च प्रकार के ज्यान आप इस मेहने प्राप्त करेंगे जब विरिष्पती जितना दिनों तक वकरी रहेगा फिर भी नीच का विरिष्पती है, तो विष्णू सहस्तर राम का पाठ करें क्योंकि विरिष्पती आपके कुल्ले में मिर्त्यु घर के मालिक है बीच में और गुरुवार के दिन सारिक संबंधना बनाए और गरीबों को जो है आप गुरुवार के दिन गुड का यह चनी का दाल का दान करिए देखिये बिरिष्पती का फल सोब हो जाएगा दसको चैनल अच्छा लगता है तो लाइक करें, शेर करें, सबस्क्राइब करें अगर आप आप मेरे चैनल पे नहीं है तो मेरे से personally lands लेना चाहते हैं तो number फेले सोरा मेरे से personally á magnitude ले सकते हैं आज लूँगा आपके सरी जादत neam मिलूँगा नेक्स्ट और ग्यानमरत्त वीडियो के साथ तब तक बने रहे मेरे यूट्यूब चले लिसका नाम है ब्रह्म जोतिस ग्यान और मैं हूँ जोतिस डॉक्टर रभी गुपता नमस्कार